Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत सुंदर सा स्वेटर जो हमने दो से तीन साल के बच्चे के लिए बनाया हुआ है। ये दो से तीन साल के बच्चे को आराम से आ जाएगी, ठीक है। अगर आप गर्ल्स के लिए भी ऐसा बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं और कलरफुल भी इसको बना सकते हैं, ठीक है। वैसे ये बॉयज़ के लिए बनी हुई है और बहुत ही सुंदर ये स्वेटर बनी हुई है। अगर इसमें आप पॉकेट बनाना चाहते हैं तो इनर पॉकेट भी बना सकते हैं, ठीक है। मेरे चैनल पे आपको उसकी वीडियो भी मिल जाएगी, लेकिन इसमें नहीं बनाया हमने। आज हम इस वीडियो को बनाएँगे, फुल डिटेल इसकी देंगे कि कितना इसमें ऊन लगा हुआ है, कौन से नंबर के नीडल्स हमने यूज किए हुए हैं और इसे बड़ा या छोटा बनाने के लिए आपको कितने फंदे लेने पड़ेंगे, ठीक है। पार्ट वन में हमने इसका पैटर्न दिया हुआ है। इस स्वेटर के तीन या चार पार्ट बने हुए हैं, ठीक है। पार्ट वन में इसका पैटर्न दिया हुआ है। पार्ट टू में इसमें कितने फंदे हैं और कितने बड़ाए हैं, आर्म होल की कटिंग, गले की कटिंग हमने कैसे की है। पार्ट थ्री में आपको देखने में को मिलेगा गला कैसे बनाया है और बाजुओं में कितने फंदे दे करके बाजू कैसे बनाए हैं, ठीक है। आज हम बना रहे पार्ट फोर, जिसमें इसका फुल डिटेल देंगे हम मेजरमेंट सहित, ठीक है। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, और इसके जितने भी पार्ट हैं वो सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और बहुत सारे व्यूअर्स थोड़े से कंफ्यूज रहते हैं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स हमें नहीं मिल रहा है, तो उनके लिए मैंने इसी वीडियो में एक छोटी सी क्लिप दी है, छोटी सी वीडियो दी है एकदम लास्ट में, उसको देख लीजिएगा आप, ठीक है। उसको देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे जाएंगे या मेरे चैनल पे कैसे जाएंगे। अगर आप मेरे चैनल पे जाना सीख गए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो भी स्वेटर मैं बनाती हूँ उसके जितने भी पार्ट होते हैं वो एक एक साथ ही आ जाते हैं, सीक्वेंस से एक ही लाइन में आ जाएंगे। फिर उसके बाद दूसरे स्वेटर के जितने भी पार्ट होंगे वो आएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक पार्ट में इसका दे रही हूँ, एक पार्ट में दूसरे स्वेटर का दे रही हूँ, ऐसा नहीं है, वो लगातार ही आएंगे, ठीक है। तो एक बार चैनल पे ज़रूर आइएगा आप, इस तरह की स्वेटर और भी आपको मिल जाएंगी। लेडीज़ कार्डिगन, जेंट्स स्वेटर और बड़े बच्चों की स्वेटर भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं इसका मेजरमेंट लेना। देखिए, और कहीं कहीं पे थोड़ी सी गलती हो जाती है। देखिए यहाँ पे हमने जो बटन होल होता है वो लेना भूल गए, ठीक है। इसमें हमको टिच बटन लगाना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि इतना बड़ा बटन में होल नहीं कर सकते हम इसको। छोटा बटन होता तो होल हो भी जाता, लेकिन नहीं होगा, तो ऐसी गलती आप मत कीजिएगा, ठीक है। बिल्कुल भी आपको बिल, बिल्कुल ध्यान से बनाना है स्वेटर। तो ये देखिए पूरी लेंथ है इसकी, बता दूं मैं, चौदह साढ़े चौदह इंच है, चौदह इंच है, ठीक है। पूरी लेंथ है इसकी चौदह इंच है। आप अपने बच्चे के स्वेटर से देख लीजिएगा अच्छे से, तभी स्वेटर बनाइएगा। बहुत सारे व्यूअर्स देखते नहीं है वीडियोस और फिर कमेंट करते हैं ये कहाँ है, वो कहाँ है, ये नहीं मिल रहा है, ये तो आपने बताया नहीं। मैं सारी डिटेल बताती हूँ, बल्कि मैं अपनी गलतियाँ भी बताती हूँ आप लोगों को कि मुझसे ये गलती हुई है, आप ये गलती मत कीजिएगा, ठीक है। फिर भी बहुत सारे व्यूअर्स मुझे थोड़ा कभी कभी बहुत ख़राब लगता है, इतनी मेहनत से मैं स्वेटरों बनाती हूँ, इतनी मेहनत से मैं वीडियो बनाती हूँ, फिर उसमें काफ़ी चीज़ें देने के बाद भी लोग बोलते हैं आपने ये क्यों नहीं बताया, वो क्यों नहीं बताया, जो कि मैं कई दिनों से एक वीडियो लास्ट में ये बता देती हूँ, फुल डिटेल दे देती हूँ कितनी ऊन लगी है, क्या लगी है। एक वीडियो देख करके 25 सवाल व्यूअर्स करते हैं, तो प्लीज़ आप ना सारी वीडियोस देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा प्लीज़, क्योंकि बनाते बनाते बहुत सारे मैं पॉइंट आपको नोट कराती हूँ कि इस तरह का मत कीजिएगा, ये मत कीजिएगा, या ऐसे कीजिएगा, ऐसे मत कीजिएगा। कई सारे व्यूअर्स तो फंदों को लेकर के आर्ग्यूमेंट करते हैं कि आपने तो 20 बताए थे, इसमें तो 21 हैं, इसमें तो 24 हैं। दो से तीन फंदे ज़्यादा कम भी हो जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, दो तीन फंदों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और अगर आपको करेक्ट बनाना है तो आप थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगाइएगा, अपनी तर, अपने तरफ से भी थोड़ा सा कीजिएगा आप मेहनत, ठीक है। अगर अगर आपको मेरे उसमें कोई कमी लगती है, मैं कहती हूँ आपको कमेंट कीजिएगा, यहाँ पे जहाँ पे कोई गलती हो उसके लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। लेकिन ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं कि फिर मुझे मन मन करता है कि मैं फिर वीडियो ना बनाऊँ। मैं इतने पार्ट बना देती हूँ वीडियोस के, स्वेटरों के, कि आपको एक एक चीज़ का पता हो, स्वेटर बनाते वक्त एक एक चीज़ का पता हो कि कैसे क्या करते हैं, कैसे बढ़ाते हैं, कैसे घटाते हैं, कहाँ पे क्या करना चाहिए, सारी चीज़ें मैं सोचती हूँ कि आप लोगों भी समझ जाएं। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स थोड़ी सी परेशानी है शायद उनको मेरे वीडियो बनाने से, तो जानबूझ के भी करते होंगे, चलो कोई बात नहीं। तो देखिए चौदह इंच इसकी पूरी लेंथ है, आप अपने बच्चे के स्वेटर की लेंथ के हिसाब से बनाइए, ठीक है। और अगर आपको तीन साल के, चार साल के बच्चे के लिए भी बनाना है ना, तो आपको फंदे सेम लेने, चार साल के बच्चे को भी फंदे यही आएंगे। हो सकता है आप चार पाँच पीछे बढ़ा दें, दो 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 आगे बढ़ा दें, हो सकता है, लेकिन इसकी देखिए, देखिए चार साल के बच्चे को भी ये तेरह इंच का इसका चौड़ाई है और ये खींचेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से चार साल का बच्चा भी इसको, तीन साल का तो पहनेगा ही पहनेगा, चार साल का बच्चा भी इसको आराम से पहन सकता है। बस इसकी लंबाई थोड़ी सी हमको ज़्यादा करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसका मेजरमेंट बता देती हूँ मैं, उस हिसाब से आप फंदे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। फुल मेजरमेंट बता दिया मैंने, चौड़ाई बता दी मैंने, बाजू बता देती हूँ मैं।
बाजू में देखिए काफ़ी फंदे हमने चालीस फंदे लगभग किए हुए हैं। तो ये बाजू हमारे पाँच साल के बच्चे तक को आ जाएगी, बस आपको लंबाई करनी है, इसकी लंबाई बढ़ा देनी है, ठीक है? दस इंच, साढ़े नौ इंच है ये। आपको सेम फंदे लेकर के लंबाई बढ़ानी है, जितनी लंबाई बढ़ाएँगे उतने फंदे और ज़्यादा होते जाएँगे इसमें। तो अपने आप पाँच साल के बच्चे को भी ये ये बाजू आ जाएगी, जो बाजू हमने इसमें बनाई हुई है, ठीक है? बाकी आपको इसमें थोड़े से फंदे ज़्यादा करने होंगे और छोटे बच्चे के लिए बना रहे तो थोड़े से फंदे कम करने होंगे। मैं इसका मैं, इसका भी मेज़रमेंट ले लेती हूँ। बैक पार्ट में देखिए, जिस, जितने फंदे हैं आप पार्ट वन, पार्ट टू करके पूरा देखिएगा। जितने फंदे हैं उसमें साढ़े नौ इंच बना हुआ है, ठीक है? तो आपको अगर आठ इंच का बनाना है तो आपको दस फंदे कम करने पड़ेंगे। आपको सात इंच का बनाना होगा तो आपको अट्ठारह से पंद्रह से अठारह फंदे कम करने पड़ेंगे और एक इंच में हमारे छः फंदे आते हैं। आपको जितने भी इंच बढ़ाना है इसको, जितना भी इंच घटाना है, उतने छः छः फंदे आप कम या ज़्यादा करते जाएँगे, ठीक है? आगे समझ में? फ्रंट पार्ट का भी मैं बता दूँ, इसमें हमारे फोर्टी फंदे लगभग हैं। फोर्टी फंदों में हमारा साढ़े छः इंच आ रहा है। अगर आपको एक इंच साढ़े सात इंच बनाना है तो आपको छः फंदे इसमें बढ़ा लेने। इस तरह से आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है? गले में हमको तीन साल का बच्चा, चार साल का बच्चा भी ये गला पहन सकता है। पाँच साल के बच्चे को ये पैंतालीस पैंतालीस लेने इसमें चालीस फंदे हमने उठाए हुए हैं। आपको क्या करना है, पैंतालीस उठाने, पैंतीस पीछे हो गए, पैंतालीस ये हो गए तो पाँच साल के बच्चे को गला एकदम से आ जाएगा। बाकी दो साल का तो ये है ही, तीन साल और चार साल के बच्चे को सेम गला आएगा। और इससे कम अगर उम्र है तो पैंतीस ये आ जाएँगे, आगे के फंदे यहाँ से यहाँ तक पैंतीस आ जाएँगे, ये आपके पच्चीस आ जाएँगे, ये पैंतीस आ जाएँगे, ठीक है? तो उसको छः महीने का बेबी या साल भर का बेबी आराम से उसके गले को यूज़ कर सकता है। बाकी अगर आपका बच्चा छोटा है तो इसमें थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स ही फंदे लीजिएगा, ठीक है? अगर न्यू बॉर्न बेबी है तब भी थर्टी सिक्स फंदे लेने हैं हाँ सिक्स मंथ बेबी है तब भी thirty six, one year baby है तब भी थर्टी सिक्स लेना है, ठीक है? अगर two year baby, three year baby, four year, five year तक का चालीस फंदे, फोर्टी फंदे लेने आपको, ठीक है, बाजू में। और दस फंदे आपको सीधे बढ़ा देने हैं, फिर आपको दो पैटर्न बनाने के बाद हर चार रो में एक फंदा बढ़ाना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ नौ दूनी अट्ठारह अट्ठारह फंदे ऐसे बढ़ गए। आप और लेंथ बढ़ाएँगे या घटाएँगे तो उस हिसाब से ये बढ़ता जाएगा। सिंपल होता है बनाना, बस थोड़ा सा ये देखना पड़ता है कि इसकी जो गोलाई है वो आ रही नहीं आ रही है बाकी। और ये बता देती हूँ मैं आपको, इसका जो बॉर्डर है वो हमारा तीन इंच लगभग है और आर्म होल तक हमने कितना बनाया था, नौ इंच बनाया था, ठीक है। आर्म होल से ऊपर छः इंच बनाया था, लेकिन ये सिलाई में थोड़ा सा कम हो गया, साढ़े पाँच छः इंच है ये, ठीक है।
तो आपको इससे बड़ा बनाना है तो साढ़े छः सात इंच भी बना सकते हैं, क्योंकि सिलाई करने में आधा इंच, एक इंच छोटा हो जाता है। बढ़ाने में कोई वो नहीं है, बुराई नहीं है, ये चीज़ हमारी अच्छी होनी चाहिए। आर्म होल हमारे बच्चे का अच्छा होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। बाकी स्वेटर थोड़ी छोटी या कम भी हो जाए तो चलेगा, ठीक है। तो देखिए, ये कटिंग भी हमने दो इंच में लगभग की है, दो ढाई इंच में, ढाई इंच में की है, देखिए। ढाई इंच के बाद हमने कटिंग कर दी थी। तो आप भी इसमें ढाई इंच के बाद ही कटिंग कीजिएगा, दो साल, तीन तीन साल, चार साल वाले। और पाँच साल वाले तीन इंच के बाद कटिंग कीजिएगा, क्योंकि ये चीज़ उनकी बढ़ जाएगी आर्म होल की। और न्यू बॉर्न बेबी और six month baby, one year baby क्या करेंगे, दो इंच के लंबाई में गले की कटिंग कर देंगे, दो इंच में, ठीक है। तो बाकी फंदे आप क्या करेंगे, मैंने बता दिया आपको, पाँच साल, दो साल का ये है, तीन साल, चार साल वाले सेम फंदे लेंगे, जितने हैं उतने लेंगे, आगे तो उतने ही लेंगे, बैक साइड में भले ही पाँच फंदे बढ़ा लीजिए आप, लेकिन आगे फ्रंट साइड में आपको सेम फंदे लेने हैं। तीन, दो साल, तीन साल, चार साल वालों को, पाँच साल वालों को क्या करना है, पाँच छः फंदे यहाँ बढ़ा लेने हैं, दो या तीन फंदे, तीन फंदे, तीन फंदे यहाँ बढ़ाएंगे तो छः फंदे यहाँ बढ़ाएंगे, तो आराम से आपके पाँच साल के बच्चे का हो जाएगा। और न्यू बॉर्न बेबी को फिफ्टी फंदे रखने हैं इसमें, फिफ्टी फंदों के बाद दस फंदे बढ़ा लेने हैं और बना लेना है। सिक्स मंथ बेबी भी फिफ्टी फंदे ही लेगा और सिर्फ लेंथ उसकी बढ़ जाएगी, ठीक है। और वन ईयर बेबी का इसमें फिफ्टी फाइव फंदे होंगे और फ्रंट साइड में वन ईयर बेबी का इसमें थर्टी फाइव फंदे, थर्टी फाइव फंदे होंगे। न्यू बॉर्न बेबी का थर्टी थर्टी फंदे होंगे, ठीक है। समझ में आ गया आपके। बाकी लेंथ के हिसाब से आप बना लीजिएगा, ठीक है। कोई भी अगर आपको कंफ्यूजन हो तो मुझे बताइएगा, मैं कमेंट में आपको बताऊंगी। बाकी अगर ज़्यादा दिक्कत होगी तो मैं आपको अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगी। और ये ऑर्डर पे बनी हुई है तो ये जा रही है, जल्दीबाजी मैं इसकी बना रही हूँ, सिर्फ आपको हिंट देने के लिए, थोड़ा सा आइडिया देने के लिए मैं वीडियो बना देती हूँ। बाकी अगर आपके समझ में ज़्यादा नहीं आ पाता है तो आप सिंपल स्वेटर बनाइए। और भी स्वेटरों की मेरे पास वीडियो है, मेरे चैनल पे वीडियो है, आप उनको देख सकते हैं, आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो इसमें हमने कैप और सॉक्स भी बनाए हुए हैं। कैप ये हमारे वन ईयर बेबी का है, देखिए स्वेटर हमारा थोड़ा बड़ा है लेकिन कैप हमारी छोटी है, क्योंकि स्वेटर क्या है बहुत सारे कपड़ों के साथ ऊपर से पहनाएंगे तो ये एक साल के बच्चे को आराम से आ जाएगा और एक साल का बच्चा कैप पहनेगा तो फिट पहनेगा। तो स्वेटर इसलिए थोड़ी सी बड़ी बनाई है, जिन्होंने ऑर्डर दिया है उसके अकॉर्डिंग ही बनाई है। और यहाँ पे हमने सॉक्स भी बनाए हुए और ये सॉक्स की वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, लेकिन इसकी नहीं मिलेगी। इसी तरह के सॉक्स और इस तरह की कैप आपको आराम से मिल जाएगी मेरे चैनल पे, ठीक है। तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको कमेंट मैं आपको लिंक भेजूँगी, ठीक है? और इसका मैं फुल बता देती हूँ पूरी इसमें ऊन कितनी लगी है। तो इसमें टोटल 300 ग्राम ऊन लगी है, ब्लू कलर का 200 ग्राम लग गई होगी और वाइट कलर का 100 ग्राम लग गई होगी। लेकिन मैंने ये 10 नंबर से बनाया हुआ है। अगर आप यही ऊन यूज़ करना चाहते हैं, जैसे ये हमने की है, थ्री प्लाई की ऊन यूज़ की है, तो आपको इसमें नौ नंबर का लगाना पड़ेगा, ठीक है? क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा आ गया है। तो यहाँ पे हमने ग्यारह नंबर से इसका बॉर्डर बनाया हुआ है। ये जो बॉर्डर है ग्यारह नंबर से बना हुआ है और जो ऊपर है वो दस नंबर से। तो आप क्या करेंगे, बॉर्डर ग्यारह से ही बनाइएगा, लेकिन ऊपर आपको अगर मोटी है, अगर आपकी ऊन मोटी है तो, नहीं तो दस नंबर से ही बनाइएगा। और अगर अब मोटी है तो आप नौ नंबर से इसको बनाइएगा, ठीक है। थोड़ा ढीला ढीला सा भी आएगा और थोड़ी ऊन कम भी लगेगी, ठीक है। तो इसमें ऊन का भी मैंने बता दिया, तीन सौ ग्राम ऊन में ये पूरी स्वेटर बन गई है। और इसमें हमारा 200 ग्राम तो ब्लू लग गया होगा और 100 ग्राम इसमें वाइट लग गया होगा। तो इस हिसाब से ले लीजिएगा। और भी कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है आपको तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करूँगी। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। छोटी सी क्लिप मैंने दी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे जाएंगे और इस स्वेटर के सारे लिंक आपको कैसे मिलेंगे उसके लिए, ठीक है। तो अच्छी लगी या कोई भी आपको दिक्कत हो रही है, कहीं पे भी मैंने गलत बताया है, कुछ मेरे से गलती हुई है या कोई आपको अच्छी लग रही है स्वेटर या कुछ भी बोलना है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का बहुत इंतज़ार करती हूँ, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे हम नई वीडियो और नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। तो ये छोटी सी क्लिप उन लोगों के लिए है जिनके कमेंट आते हैं कि मैम डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं मिल रहा है, या जिनको एक स्वेटर के पार्ट वन पार्ट टू मिल जाते, पार्ट थ्री नहीं मिलते, पार्ट फोर नहीं मिलते, तो उनको क्या करना है। देखिए सबसे पहले हम यूट्यूब पे जाएंगे, ये हमारा यूट्यूब है, इसमें जाएंगे, यूट्यूब ओपन कर लिया हमने, और जिन्होंने भी सब्सक्राइब किया हुआ है उनका चैनल यहाँ पे इस को हम टच करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। अभी मैंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है क्योंकि जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो क्या करेंगे, इस तरह का जो एक यहाँ पे लोगो होता है ये बीच में, इसको टच करेंगे तो निटिंग विद Dhani लिखेंगे, ये मेरा चैनल का नाम है, इसको लिखेंगे आप, इसको टच करेंगे तो यहाँ पे मेरा जो चैनल है उसका लोगो आ गया है निटिंग विद Dhani का, और यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन आ गया है। सब्सक्राइब को टच करेंगे तो ये सब्सक्राइब देखिए, और बेल आइकन भी आया है। अभी बेल आइकन ऑल में प्रेस नहीं हुआ है तो इसको जो यहाँ पे एरो लग रहा है, दिख रहा है, एरो में टच करेंगे तो इस तरह का कोई पेज आ जाएगा। इसमें क्या करना है आपको, सबसे ऊपर जो बेल आइकन दिख रहा है ऑल में आपको टच कर लेना है, ठीक है। इससे क्या होगा, कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूंगी तो उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगा, ठीक है। अब आपके मोबाइल में मेरे चैनल को ढूंढने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको क्या करना है, यूट्यूब खोलना है, यहाँ पे जो आपको बटन दिख रहा है सब्सक्राइबर का, वहाँ पे टच करना है। ऊपर आपको जितने भी आपने सब्सक्राइब किए हैं वो लोगो आपको दिख जाएँगे। आपको जो भी चैनल पे जाना है उसके लोगों को टच करना है और यहाँ पे सारी वीडियोस आ जाएँगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट फर्स्ट वीडियो के लोगों को टच करेंगे तो ये हमारा पूरा पेज आ चुका है। इसमें देखिए वीडियोज आ गई हैं, शॉर्ट आ गए हैं, जो भी वीडियोज हैं ये टोटल वीडियोज आपको इसमें मिल जाएँगी, ठीक है। शॉर्ट्स जो भी हमने बनाए हुए हैं ये आपको मिल जाएँगे, ठीक है। ये हो गया। यहाँ पे कम्युनिटी भी है जहाँ पे इस तरह से हम देते हैं ऐड, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वीडियो सबसे पहले तो उनको थोड़ा सा ध्यान देना है जिनको जैसे स्वेटर बनानी है, बहुत सारे पार्ट हमने बनाए हैं स्वेटर के और उनको स्वेटर के पार्ट नहीं मिल रहे। जैसे कि ये देखिए, ये स्वेटर हमारे बेबी बॉय के लिए बनाया है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः छः पार्ट हमने बना रखे हैं। तो अब इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ है, आपको देखना क्या है, आपने एक देख लिया, ठीक है, आपको एक मेरी वीडियो मिल गई तो उसमें क्या करना है आपको, देखिए मेरी वीडियो मिल गई लेकिन इसका पार्ट टू पार्ट थ्री आपको नहीं मिल रहा है। तो क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स यहाँ पे होता है, देखिए ये मोर को टच करेंगे तो यहाँ पे हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे भी मोर लिखा हुआ है, इसको भी टच करेंगे तो लिंक सारे देखिए कितने सारे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच इस स्वेटर में हमने पांच वीडियो बनाई है तो पांच लिंक आपको मिल जाएंगे। लिंक टच करेंगे तो आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो ये तो रहा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जिनके भी को भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए। और अब क्या करना है, जैसे कि ये वाली स्वेटर के लिए काफ़ी कमेंट आते हैं कि ये इसका पार्ट वन नहीं मिल रहा, पार्ट थ्री नहीं मिल रहा है। तो देखिए इस तरह से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ओपन करेंगे तो आपको लगातार एक के बाद सीक्वेंस में सारी वीडियो मिल जाएंगी। देखिए part one, part two, part three, part four, part five, part six, छः पार्ट बने हुए हैं, छः के छः आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि हमने ये ऑरेंज कलर की जो स्वेटर बनाई थी, इसका देखिए first, second, third, fourth, fifth और सिक्स, छः के छः पार्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सीक्वेंस से लगी हुई है। देखिए कोई भी स्वेटर आप बनाएंगे तो उसके आपको सारे पार्ट एक साथ मिल जाएंगे। ये देखिए इसमें भी कई कई सारे कमेंट आए कि पार्ट टू नहीं मिल रहा है, पार्ट वन नहीं मिल रहा है, तो ये साथ में आपको मिल जाएंगे। इस तरह से आप अगर चैनल पे जाएंगे और चैनल को खोलेंगे तो ठीक है। तो चैनल पे विजिट जरूर कीजिएगा इस तरह से और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।